प्रकाश राच को महगा पड़ गया है जिसके बाद उन्हें आलोश नाओं का जम कर सामना करना पड़ रहा है साउथ इंडियन एक्टर प्रकाश राच ने बुधवार को चंद्रयान थ्री के सफल लेंडिंग के बाद इतिहास रशने के लिए इसरो को धेर सारी बधाई दी है उन्होंने एक बार फेट ट्विटर पर चंद्रयान थ्री को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है साथ ही भारत के इस कौर्वामित करने वाले पल के लिए सबी देशवास्यों को बधाई भी दी है उन्होंने अपने ट्विटर पर भारती अंतरिक्षन उसंधान संगठन इसरो को बधाई देते हुए प्रकास राज ने इसे गर्व का पल बताया है और कहा है कि चंद्रमा के साउथ पोल पर चंद्रयान थ्री की सफल लेंडिंग हर इनसान के लिए जस्न का पल है इसरो को बहुत सारी बधाई और धन्यवाद जिन्होंने ये खुशी तेश को दी है साथ ही प्रकास राज ने वैग्यानिकों का भी जिक्र किया है जिनकी वज़े से ये मिशन संभव हो पाया है इन सब की पीछ प्रकास राज को ट्विटर पर एक मजा करना भारी पड़ गया है सोमोर को प्रकासराज ने एक मेम को शेयर किया था जिसमें उन्होंने चायवाला का एक मेम शेयर किया था जिसके बाद हिंदू संगठन उनके खिलाफ हो गया है और शिकायत भी दर्ज करवाई है हाला कि एक अन्य पोस्ट में टोलर्स को जवाब देते हुए प्रकासराज ने अपने ट्विटर एकाउंट पर लिखा है कि नफरत केवल नफरत देखती है लेकिन सोशल मीडिया में लगातार प्रकासराज के खिलाफ ट्विटर पर हैस्टेग चलाए जा रहे है और साथ में ही उनके खिलाफ एफायार तर्ज करके उन्हें चेल भेजने की भी बात कही जा रही है हाला कि सोशल मीडिया पर कुछ ट्विटर एकाउंट उन्हें गदार भी कह रहे है कुछ तस्वीरों में उमर खालीद और गनहिया कुमार के साथ भी फिल्म एक्टर प्रकासराज की फोटो भी लगातार सोशल मीडिया में पोस्ट की जा रही है कुमार के साथ भी जा रही है